कि तो आपके साथ में हाजीर है बहुत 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 इंदियार करने के बाद और बहुत काफिशारम मैंनट के पैसों से खरीदा हुआ मेरा मेरा फ्रोकर्स रस 6.0 विश्टेंटल मांए कैमरा सेट तुछ यह है उसका बॉक्स जो फ्रोकस्रस कैमरा को उसके एक्सेसारीज के साथ कैरी केरे ने काम आते हैं मेरी यूटीब चैनल तो दस्तो जैसे इसका पहले वाला व्लॉग आपने देखा होगा एक मैंने दिया था तूफान का व्लॉग मतलब जो यह साइक लोन आया था तो उसका जो साइट एफेक्ट थोड़ा बहुत आया था कोलकाता में तो उसका मेरा रूफटॉप से एक जो है और मेरा विंडो से जो नजारा है वो मैंने दिया था कि पिछले वाला व्लॉग में क्यूंकि मैं आप लोग के साथ सब कुछ सेर करता हूं तो मैंने को लगा वो भी आप लोगों को दिखाना चाहिए कि बिसमों का हलत क्या है सहर के उपर अगर ऐसा एफेक्ट हुआ है तो नजी' के किनारी या ψसामिनर के किनारे जो लोग है तो उन लोग का क्या हाल हुआ होगा तो प्लीज आपको मैं फिर सब बता रहा हूं लोग Psychology मतलतं कि साइक्लों के लिए विप्टिम दोadenं कररण जो वीप्टिम बें पुर्ञ जोंकि प्लीज परीज प्लीज प्रेक के साथ एक action camera आता है तो उसका unboxing आज हम करेंगे तो दोस्तों यह जो product है यह बहुत बढ़िया है और इसके साथ काफी सारा चीजे मिलता है dual battery मिलता है तो चलिए यहाँ पे ज़्यादा बात ना बोलते हुए बाकी आप लोग को हम दिखा थे unboxing के टाइम तो दोस्तों घड़ी आ गया उस पल की जिस पल के लिए हम बेस सबरी से इंतिजार कर रहे थे तो यह है वो परसल जो आमाजान से मैंने मंगा आया था और जिस इसके लिए आप लोगों मैंने काफी सस्पेंस में रखा था तो यह है वो परसल जो मेरे पास आ चुका है तो चलिए शुरू करते हैं इसका अनबाउक्सिंग कर विरा हम खूस दो जयरावो परसली उनल तो काफी दूसरे आया है और ये है बिल इसको साइड में रखते हुए इसको हम कर रहे है थोड़ा सा सानिडाइज तो चलिए इस मिस्ट्री बॉक्स को अब ओपन करते है तभी आप लोग को पता चल जाएगा कि मैं क्या मंगाया था और इसमें क्या आया चलिए आपको थोड़ा सा क्लू दे दू यह हाइडन सीख गेम मैंने बहुत खेल लिया अब तो आप लोग को पता चल गया होगा कि मैंने क्या ओडर किया था और इस टब्बे में क्या होगा कि फाइनली मेन यूनिट का अन्बॉक्सिंग करते हैं कि अब अब जो ने इसको भीजने में काफी टाइम लगा दिया तो दोस्तों आपके समने हाजीर है बहुत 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 इंतजार करने के बाद और बहुत मैनत करने के बाद और बहुत काफी सरा मैनत के पैसो से खरीदा हुआ मेरा प्रोकर्स रस 2.0 विद एक्स्टरनल माइक कैमरा सेटब तो यह है उसका बॉक्स जो प्रोकर्स रस कैमरा को उसके एक्सेसारीस के साथ कैरी करने में काम आता है और यह रहा में यूनिट दोस्तो प्रोकर्स रस 2.0 और हान जी इसको हम करने वाले हैं थोड़ा से सेनिटाइज इसे बॉक्स को भी कर लेते हैं शेप्टी का तो ध्यान रखना ही पड़ेगा वैसे तो हो गया यह सेनिटाइज अब ताइज वाव वाओ वाव अट उसेटिंग बॉक्स मैं वट उसेटिंग बॉक्स तो दोस्तो यह है वो मिस्टि बॉक्स जिसके लिए ब डेशी संदिजार कर रहा था आप लोगों को काफी सस्पेंस में रख्था था कि एक बहुत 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 डिफरेंस सा चीज अन्बॉक्सिंग होने वाला है मेरे चैनल पर तो ये है वो चीज दोस्तों जिसके लिए मैं बेस अबरी से इंदुखार कर रहा था प्रोकस रस 2.0 एक्शन कामरा विद एक्टरनल माइक इसका बॉक्स अब देख सकते हो इसमें आप स्क्रिन सोट लेना चाहों तो वीजियो को पॉस करके अब ले सकते हो 19 एक्सेसरीज दे रखा है इनोंने और यहां पे इसका सबसे बढ़िया बात है जो वो इसका एक ओफिसियल वेबसाइड है जहां से आप यह चाहो तो सर्च कर सकते हो और करीद भी सकते हो यहां पे मैक्सिमम लिटेल प्राइज लिखा हुआ है 12999 और दोस्तों सबसे बढ़िया बाद इसके साथ जो है इसका मिलता है आपका एक एप्लीकेशन प्रोकास क्यामरा बोलके जो प्लेस्टोर में अबलेबल है जिससे आप यह चीज एक्सेस कर सकते हो तो दोस्तों बॉ अब लोग देख सकते हो इसके साथ काफी सारा एक्सेसरी जाता है और दोस्तों यह है यह है वो बहतरी चीज और में कैमरा प्लोकर्स 2.0 जिसका कमपणी ने क्लेम करता है कि नया चीपसेट के साथ कमपणी इसको लाँच किया है और जो सबसे मुझे बढ़िया चीज लगा है इसका 3.2 mm इसका माइक पोर्ट दिया गया हुआ है जो इसका माइक के लिए काम करता है और बहुत अच्छी तरीके से इसका जो कोवर है यह बिल्डफ हो रखा है और कैमरा बहुत छोटा है टाइनी है वैसे एक्षन कामरा छोटा ही होता है दोस्तों कि खोलते हैं इसको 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 तरफ प्रेस करके इसको ऊपर के तरफ किंचने से खुण जाता है तो दोस्तों खुल गया इसका जो वाटर्टूप केस था उसका धकन अब इसको थोड़ा हम साइड में रखते है और देखते है जो में यूनिट है तो दोस्तों यह है प्रोकर्सरस 2.0 विद यू चीप सेट आड़ इसका प्लास्टिक का बिल क्वालिटी भी कापी अच्छा है और यह है इसका एक्स्टरनल माइक पोर्ट और यह है इसका HDMI आउटपूट और यह है इसका USB चार्जिंग का पोर्ट और यह है इसका माइक्रो एजडी कार्ड स्लॉट तो दोस्तों अभी आप लोगों को पता चल गया होगा कि इससे पहले मिस्टेरियस अन्मॉक्स हुआ था जिसमें मैं कुछ हुन छोड़ा था तो आपको अभी लग रहा होगा कि मैंने क्यूं वो चीज़ लिया था तो दोस्तों जैसे मैं आप लोगों को दिखाया यह है क्यामरा का मेन यूनिट और दोस्तों यहां पर इसका बैटरी रहता है तो इसका बैटरी का जो केसिंग है यह इसको मैं खोलता हूँ अब देख सकते हो फूल गया इसका बैटरी का यूनिट और दोस्तों यह है इसका बैटरी जो थाउजन एट्टी इमेज का है और यहां पर कुछ बैटरी का मॉडेल लंब लिखा हुआ है और बैटरी का कुछ इंस्ट्रक्शन यहां पर लिखा हुआ है दोस्तों बैटरी को इंस्टॉल करके फिर जो चीज आपको दिखाने वाला हुँ वह आपको दोस्तों यह वही स्टॉंटियम माइटरो एवन चीप है पर लोगों के पास एक क्वेश्टन रखा था कि माने क्यूं लिया तो उसका परपस यही था दोस्तों यह एक्शन कैमरा जो है इसी के लिए मैंने लिया था तो फिलाल करते हैं इसको इंस्टॉल और करते हैं इसका पावर और इसको थी सेकंड दबाने से यह ओन हो जाता है आई होप कि यह ओन हो रहा है कि फिलाल तो दोस्तों मुझे लगता है इसका बैटरी में साहे चार्ज नहीं है इसको साइड में रखते हैं अभी हम देख लेते हैं थोड़ा कि इसके साथ हम लोगों को क्या क्या समाल और मिला है तो जैसे ही हम लोग देखते है कि इसके साथ मिला है इसका एक क्लोधिंग क्लॉथ एक एक्स्ट्रा टाच कपेबल बैक स्क्रीन गार्ड जिसमें दो साइड में होल है जिसके वज़ए से आब इससे विदाट माइक भी रेकोडि हो डियूरिन मोटव लॉगिंग और हाँ दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो आपका कैमरा कैमरा और इसका एक्सेसरी इसको रखने के लिए यहां पर कुछ होल्स मिलता है जिसका जूज करके आप लोग अपना जो सारा कुछ समान है इसके अंदर आप रख सकते हो तो आप ऐसे ऐसे करके निकाल के अपना कैमरा और जितना सारा मतलब समान है इसको आप इसके अंदर अराम से भरके रख सकते हैं कोई भी दिखकत नहीं होगा इसके लिए कंपानी में इस बॉक्स को बहुत महिनत करके बनाया है तो तो यहाँ पर ऐसे बैठ जाता है और इसके अंदर सारा कुछ समान आराम से आपका कि फिक्स हो जाता है आपक अ यहां पर ऐसे निदस के अंदर साहरा समान आरहाम से शीच्ज जाता है जो दोस्तो इसके साथ जो बैटरी ऐ तो स्में चार्ज नहीं है तो इक्स्टर बैटरी को मैंने निकला और इस 언द यहां तभी इसको बारी है ओन करने का इसको हम लोग ओन करके देखते हैं जैसे मैंने आपको कहा था यह मोड बटन थ्री सेकंड प्रिस करने से यहां पे लाइड आता है और यह ओन हो जाता है कि ऐसा एक साउंड आता है तो दोस्तों यह जैसे ही ओन होता है इसका रिकोर्डिंग स्टार्ट हो जाता है ठीक है और यहां पे इसको आफ करने के लिए आपको को के बटन प्रिस करने पड़ेगा और यहां पर जाके एक बार आप कार्ट गो फॉर्मट कर लो फिर यह बोल रहा है कि टीएफ कार्ड प्रेस एगें तो इसको फॉर्मट करने के बाद इसको हम फिर से एक बार इंस्टॉल करते हैं भी इसको करना क्या है ओके प्रेस करना है फिर यहां पर जो तो पीछे में इसका जो जो अपिछ करने से इसका मोड चेंज होता है जैसे ये विडियो से आ गया कैम रामोक्त में और और प्रिश करने से आपका जो Sumple से वो लिखाएगा और एक बार प्रिस करने से आपका जो वीडियो सामपल वो यहां पर दिखा रहा है और एक बार प्रिस करने से इसका सेटिंग्स ओपन हो जाता है इसका सेटिंग्स में जाने के लिए पहले आपको ओके बटन प्रेस्ट करना पड़ेगा तब जाके आप इसका वीडियो सेटिंग्स के अंदर आजए तो वीडियो में आप यहां पर देख सकते हो फोर के थर्टी एपिए बगेरा बहुत कुछ अप्संस इसमें है तो इसका एक वीडियो में बाद में डालने वाला हूं इसका डिटेलिंग का वीडियो पहले में इसको यूज करूंगा इसका थोड़ा बहुत एक्सप्रियेंस गेंग कर लूंगा उसके बाद आप लोग के स अगर आपको वीडियो अच्छा लागा होगा और अगर वीडियो अच्छा लागा होगा और अगर वीडियो अच्छा लेगे तो प्लीज दो लाइक शेर और कमेंट आण माई वीडियो अगर वीडियो अच्छा लागा होगा और अगर वीडियो अच्छा लेगे तो प्ली प्लीज दो सब्सक्राइब माई यूटूब चैनल एक इस्प्रेशन और हाँ दोस्तों सब्सक्राइब में बेल वाला इकन है वो दबाने के लिए मत भूलू कि वो दबाने से मेरा हर कोई वीडियो का हर कोई नोडिकेशन और तासानी से आप लोग मिल जाएगी जिसे आप लोग वीडियो देखके चैनल से जारो यार प्लीज सब्सक्राइब बटन दवा के और बेल आइकन को प्रेस करके जाओ यारू मतलब अगर आप लोग ऐसे करोगे तो मेरे को थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिलेगा आगे मी मतलब आगे के दिन में ऐसा या फिर इससे भी अ कि विलेविक की शॉटि इस बाइब एक है चैनल स्थन एफ एक है कि आसे करेस्ट बाइ